हाई गाईज वल्कम दी यूटूब तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से हम चेंज करते हैं नेम एड्रेस गूगल एड्सेंस अकाउंट के अंदर और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा सही फॉर्मेट एड्रेस को लिखने का गूग एक लेटर के थू हमारे एड्रेस में सेंड किया जाता है जो भी एड्रेस हमने गूगल एड्सेंस अकाउंट में डाला होता है और उसके बाद हमें ये कोड मिलता है इस लेटर में ये लेटर हमें आता है उस एड्रेस में तो इस कोड को हम क्या करते हैं इस कोड को हम डालत हैं हमारे google adsense account में और हमारे जो account होता है verify हो जाता है google को पता लग जाता है कि हम एक असली इंसान है और हम कोई धोका धड़ी नहीं कर रहे हैं उसके बाद pin डालने के बाद जिनने भी पैसे हमने कमाए होते हैं google adsense में उसके बाद उन पैसो को हम अपने bank account में ले पाते हैं लेकिन कुछ cases में होता क्या है कि लोग जल्दी जल्दी में अपना address name गलत डाल देते हैं और उन तक यह verification pin कभी नहीं पहुंच पाती है तो मैं आपको इस video में बताऊंगा कि किस तरह से आप change कर सकते हैं address को और name को और पासकते हैं verification pin अपने सही address में तो start करते हैं तो यह मेरा account है एक इसके अंदर पहले से मेरे बास 30 dollar है तो इसमे address को update करने का मेरे name को update करने का कोई फाइदा नहीं है तो मैं आपको दूसरे account के अंदर बताऊंगा कि किस तरह से हम name को address को update करते हैं पर इस account के थू मैं आपको बताऊंगा सही format addressing का सही format क्या है address डानने का because इस account के थू मुझे यह verification pin मिली थी इसका मतलब कि मैंने सही format use किया था address डानने का तो shift करते हैं दूसरे account में मेरे front के account में तो यह है मेरे दोस्त का account जो अभी कुछ दिनों के लिए इस account के अंदर मेरे पास सिर्फ है $5 इसमें आपको $5 मिलेंगे तो अभी हमारा जो है $10 पूरे नहीं हुए हैं तो हम क्या कर सकते है address को change कर सकते हैं इस account के अंदर भी हम address को change कर सकते हैं ऐसी कोई बात नहीं है कोई फरक नहीं पड़ता कि आपके $10 से जादा है या कम है आप address चेंज कर सकते हो तो अब हम क्या करेंगे payments में जाएंगे payments से एक option आपको मिलेगी यहां पे payments में हम जाएंगे अब payments के अंदर हमें बहुत सारी option भी लेंगे तो जल्दी से load हो जाए तो यहां पे load हो गई सारी options तो एक option होगी setting की option इस option में हमें click करना है manage setting में यहां पे click करने के बाद कुछ इस तरह का page open होके आएगा यहां पे सारी details मिल जाएंगी आपको payments account आपकी ID मिल जाएंगी account ID मिल जाएगी आपकी ओगे nickname वगेरा सब कुछ मिल जाएगा आपकी payments profile आपको मिल जाएगी ओके यहां पर एक option मिलेगी आपको जो की है name and addresses इसमें आपको क्लिक करना है edit वाले button में okay edit वाले button में यहां पर आप अपना name डाल सकते हैं address चेंज कर सकते हैं easily okay जैसे कि for example अभी आपको यहां पर save की option नहीं दिखाए देरी अगर मैं यहां पर name में कुछ words add करता हूं for example यहां second line में कुछ add करता हूं तो यहां पर आप देखेंगे save की option आ गई आपको सिर्फ save में क्लिक करना है और आपका address जो है save हो जाएगा okay तो इस तरह से आप name address को change कर सकते हो pin code को भी change कर सकते हो मैं आपको suggest करूंगा कि अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ती रहता है जो बहुत ज्यादा popular हो जैसे कि आपके बापा को आपसे ज्यादा लोग जानते होंगे कि जब भी post man आप तक वो letter आपको पहुंचाने आएगा ये verification pin तो उसको पता होगा अगर वह आपके पापा को जानता होगा या uncle को जानता होगा तो उसको पता होगा कि यह इनका letter है तो उनको मैं दे आता हूं और आपको पता होगा कि आपने उनका नेम वहां पे डाला है और आप उनसे पूछ सकते हैं कि आपके पास यह लेक्टर आया है कि नहीं आया है, या फिर डाकिया बस पहुंच जाएगा आप तक, बस यहां पे सही नेम और एडर्स आप डाल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, और स आप यहां पर सुटेंगे नीचे तो आप यहां पर payments contact को भी एडिट कर सकते हो तो contact details को भी आप यह पर एडिट कर सकते हो अपना phone number भी आप edit कर सकते हो नेम भी edit कर सकते हो बस आपको name edit करना है save की option आजाएगी save पे klick करके आप change कर सकते हो सब कुछ तो इस तरह से आप changes ला सकते हो, अब मैं आपको बचाता हूं सही format address डालने का, तो चलते हैं मेरे account में, मेरे दोस्त के account में नहीं, तो यहाँ पर जाएंगे हम, यहाँ भी हम payments में जाएंगे, payments के अंदर हम जाएंगे, setting में वैसे ही, तो मैंने setting में गए हम, और अब यहाँ प मैंने post office डाला था, और फिर address line 2 में, जो second line थी address की, उसके अंदर मैंने तहसील डाली थी, और district डाली थी, और अपनी state का नाम आगे जासे लिख दिया था, और उसके बाद city को मैंने चूज किया था, जो nearest city थी मेरे पास वाली, मैंने district को ही चूज किया था, यहाँ पे, और postal code मैंने अपनी village का डाला था, और फिर अपनी state चूज की, और bam, और यह हो गया, simple, और मुझ तक यह verification pin पहुंच गई, बहुत easy है यह चीज करना, तो अब I hope आपको समझा चुका हूँ किस तरह से name और address को हम change करते हैं, Google AdSense account के अंदर, okay, अगर आपको जाना है किस तरह से हम convert करते हैं, non-hosted से, sorry, hosted account से non-hosted पे, Google AdSense को, तो आप मेरी वो वीडियो भी देख सकते हैं, किस तरह से verify करवाना है, Google AdSense account को, blogger के लिए, या wordpress के लिए, या किसी भी website के लिए, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो, description या मेरे channel में जाके आप ये वीडियो देख सकते हो तो, bye, take care, thank you so much for watching, अगर कोई question हो, तो आप comment section में पूर सकते हैं, bye, take care